नमस्कार साथियों, welcome to apni university. दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि बहुत कम समय बचा है नेट जून 2023 में, और मैंने आपसे एक वादा भी किया था कि मैं नेट जून के पेपर के लिए जो आपकी डिमांड थी कि पेपर वन का हम बैच स्टार्ट करेंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा व्यस्तता के कारण मैं स्टार्ट नहीं कर पाया, क्योंकि आ, मुझे लगा कि समय नहीं है और उस कम समय में बहुत अच्छे से हम आपको नहीं करवा पाएंगे। चूँकि पिछले कुछ दिनों से बहुत अधिक मैसेजेज आ रहे हैं, आपकी डिमांड आ रही है, कॉल्स भी आप कर रहे हैं कि सर कैसे भी करके हमें पेपर वन का थोड़ा बहुत करवा दीजिए, मोटा मोटा आइडिया दे दीजिए क्या करना है। तो मैंने ये सोचा कि अब फाइनली हम क्या कर सकते हैं ताकि जो आपका सपना है assistant professor बनने का, चूँकि आप सब कह रहे हैं और ये वास्तविकता भी है कि राजस्थान में अगर जो बड़ी वैकेंसी आ रही है assistant professor के लिए, तो जो नए स्टूडेंट है उनके लिए जो जून 2023 का एग्ज़ाम है नेट का, ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये अच्छे से कर पाएंगे तो आप एक अलग कॉन्फिडेंस के साथ आप assistant professor को एग्ज़ाम को दे पाएंगे और अच्छे से आपकी माइंडली एक मतलब मेंटली आप अच्छे से एक एक्टिव होकर भी आप तैयारी भी कर पाएंगे। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए मैंने एक प्लान किया है। प्लान ये है कि अगले जो हम कम समय में हम क्या बेहतर कर सकते हैं, तो जो पंद्रह दिन है, हम पंद्रह दिन में एक अंतिम प्रहार के रूप में आ, मेरा ये प्लान रहेगा कि जो हमारी सारी टेन यूनिट है, तो टेन यूनिट में मैथमेटिक्स और रीजनिंग इनको छोड़कर बाकी सारी यूनिट के इंपॉर्टेंट टॉपिक है मैं वो आपको अच्छे से करवा दूं। तो जो हमारा प्लान रहेगा कि हर शाम को रोज़ को मतलब डेली हमारी शाम को आठ बजे क्लास होगी, एक घंटे की सवा घंटे की क्लास होगी। अभी स्टार्टिंग के सात आठ दिन हम क्या करेंगे, एक घंटे में सारी यूनिट जो आठ यूनिट है, सारी आठ यूनिट में अच्छे से आपको लगभग जो मेन टॉपिक है शॉर्ट में किस टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैं अच्छे से आपको करवाने वाला हूँ, ठीक है। साथ में हम ये कर सकते हैं कि इस यूनिट के जो दस आठ यूनिट है, आठ यूनिट में हमारा प्लान रहेगा कि रोज़ाना हम क्या करेंगे कि एक यूनिट करेंगे, तो एक यूनिट में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहाँ से हर बार क्वेश्चन बनता है, सामान्य जो गलतियाँ हमसे होती है वो नहीं हो, प्लस इस यूनिट के साथ एक यूनिट हम करेंगे और इस यूनिट के साथ हम क्या कर लेंगे, पांच क्वेश्चन कर लेंगे, राइट। पाँच से सात क्वेश्चन हम रोज़ प्रैक्टिस करेंगे कि जो पूछे गए हैं या पूछे जाने की अधिक संभावनाएं हैं, तो क्वेश्चन क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस हो जाएगा साथ में, और साथ में मेन यूनिट आपकी अच्छे से कवर हो जाएगी। ऐसा मेरा प्लान है। आपको लगता है कि नहीं सर आप इससे बेहतर ये भी कर सकते हैं, तो आपके सुझाव भी जो है हमारे सर माथे पे, आप जो कहेंगे वैसे भी हम करने को तैयार हैं। लेकिन मुझे ये बेस्ट लगता है कि एक घंटे में मोस्टली जो एक एज जिन्होंने पढ़ रखा है उनका रिवाइज भी हो जाएगा, जिन्होंने बिल्कुल नहीं पढ़ा है केवल फॉर्म भरा है और वो जो है उनका एक शानदार अच्छे से कवर भी हो जाएगा, राइट। लास्ट के तीन चार दिन में या पाँच दिन में हम क्या करेंगे, मैराथन क्लासेस लेंगे और मैराथन क्लासेस में मोस्टली हम सारा कवर कर लेंगे। जिस प्रकार आपको सेट एग्जाम में फ़ायदा हुआ, सेट में हमने बड़ा शानदार एक मैराथन क्लासेस ली थी, वैसे मैराथन क्लासेस लेके हम पूरे सिलेबस को एक बार कवर करवा देंगे। तो मोटा मोटा जितना हम पंद्रह दिन में कर सकते हैं वो हमारी तरफ से बेहतर करने का हम प्रयास करेंगे। बाकी आप भी सेल्फ भी पढ़ते रहिए, जितना आप सेल्फ पढ़ेंगे उसका तो कोई तुलना नहीं है, ठीक है। अपने सेल्फ लेवल पर करेंगे तो उसकी अंडरस्टैंडिंग और भी शानदार होगी। तो ज़्यादा हम समय भी आपका वेस्ट नहीं करेंगे कि यहाँ पे हर टॉपिक को बहुत लंबा खींच रहे हैं, बहुत शॉर्ट एंड स्वीट में हम फटाफट करते हुए इसमें आगे बढ़ेंगे, राइट। और दूसरी बात दूसरी बात यह है कि अभी तो हमारा ये हम पंद्रह दिन करेंगे, बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी टारगेट लिया assistant professor का, या अभी पीजी के एमए के एग्जाम दे रहे हैं, फाइनल ईयर के एग्जाम दे रहे हैं या प्रीवियस ईयर के एग्जाम दे रहे हैं, तो उनका टारगेट जो है दिसंबर वाला है। तो दिसंबर के लिए हम आपके लिए ये सुविधा कर देंगे, नेट पेपर वन का शानदार एक गुरुकुल बैच हम स्टार्ट करेंगे, जिसको हम जीरो से लेकर एडवांस लेवल तक चीज़ें करेंगे, ताकि जो हमारा टारगेट है इसमें अस्सी प्लस मार्क्स का जो है टारगेट हम अचीव कर पाएँ और अपना जेआरएफ का सपना और साथ में सबसे बड़ा जो सपना है assistant professor का, उसको हम पूरा कर पाएँ। ऐसा ही प्लान हम करने वाले हैं। तो आज का जो ये वीडियो है मैं इन्फॉर्मेशन देने के लिए आपके लिए आया था कि कल से हम ऐसा प्लान कर रहे हैं, सुबह इसका शेड्यूल लग जाएगा, शाम को आठ बजे रोज़ क्लास होगी और उस क्लास में हम सारा इस टारगेट को लेकर आगे बढ़ेंगे। तो आपका क्या कहना है, आप किस प्रकार तैयार हैं, आपके जो भी भाई बंधु तैयारी कर रहे हैं उन तक ये वीडियो, ये संदेश, ये मैसेज पहुंचा दीजिए कि बहुत शानदार तरीके से हम इस पेपर वन को करने वाले हैं। क्योंकि ये इसलिए है कि मैं ज़्यादा सब्जेक्ट पे भी फोकस नहीं कर रहा, क्योंकि मेरा मूल सब्जेक्ट वैसे आप सभी को पता है ज्योग्राफी है, लेकिन सब्जेक्ट में ज़्यादा स्टूडेंट की दिक्कत नहीं हो रही है। पिछले दो सालों से दिक्कत पेपर नेट के पेपर वन में हो रही है। सब्जेक्ट में बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं लेकिन पेपर वन की वजह से वो पीछे रह जाते हैं। तो इस रणनीति पर, इस स्ट्रेटजी पर हम आगे बढ़ने वाले हैं, राइट। तो बाकी सारी यूनिट आप सभी को पता है, इसका मैंने एक छोटा वीडियो भी बनाया था रणनीति का, ठीक है। लास्ट में मैंने एक रणनीति भी बताई थी कि आने वाले कम समय में जो पंद्रह दिन में आप क्या बेस्ट कर सकते हैं, कौन कौन सी यूनिट में किन किन टॉपिक को फोकस करना है, जो मैंने आपको बताया था वही मैं आपको आठ दिन में करवाने वाला हूँ। तो जो मैं करवाऊंगा उसको साथ साथ में आप सेल्फ लेवल पर भी कर सकते हैं। तो मान लो मैं एक घंटे क्लास लूंगा तो आपको एक विजन पता चल जाएगा कि मुझे क्या क्या पढ़ना है इस यूनिट से, तो वो अच्छे से आप कर सकते हैं। ऑल राइट, तो यहाँ पर देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड हम करेंगे पूरा, ठीक है। इसमें रिसर्च एप्टीट्यूड हम करेंगे जो महत्वपूर्ण टॉपिक है। साथ में कॉम्प्रिहेंशन करने की आवश्यकता नहीं है, आप सेल्फ लेवल पर केवल चार, कम समय है, केवल चार आपको कॉम्प्रिहेंशन क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। उसके बाद में कम्युनिकेशन, इसको छोटी यूनिट है, शानदार कवर करेंगे अच्छे से, ठीक है। और मैथमेटिकल रीजनिंग ये मुझे आती नहीं है, मैं नहीं करवाऊंगा, ठीक है। मेरा भी डब्बा गोल है इसमें, मैं पढ़ा नहीं सकता इसको, ठीक है। मेरी काम की चीज़ है, मैं एग्जाम पास कर सकता हूँ लेकिन इसको पढ़ा नहीं सकता। लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है, इसको भी हम एक बार ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे, ठीक है। आप अपने लेवल पर सेल्फ कर सकते हो तो अच्छा है। साथ में ये सॉरी लॉजिकल रीजनिंग के जो है कुछ चैप्टर, ठीक है, इसके कुछ चैप्टर मैं करवाऊंगा जहां पर दिक्कत आती है, ठीक है, वो जो कुछ चैप्टर हैं जो प्रमाण अनुमान, ठीक है, और कुछ ये फैलेसी वगैरह, वो मैं सारी चीज़ें इसमें इसमें करवाऊंगा। लेकिन अगला है डीआई, डाटा इंटरप्रिटेशन, ये पूरा मैथमेटिक्स पर आधारित है, तो ये मैं नहीं करवा पाऊंगा आपको, ठीक है, ये आपको सेल्फ प्रैक्टिस करनी है। साथ में ICT, information and communication technology, ये आपको बहुत शानदार, मैं अच्छी तरीके से शानदार एकदम अच्छा लेवल आपका आ जाएगा, वो करवा दूंगा। और ये तो मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है ही, ठीक है, एनवायरनमेंट, इसको हम एडवांस लेवल पर लेकर जाएंगे और कम समय में हम मैक्सिमम आउटपुट वाली क्लासें हम इसमें कर लेंगे, राइट। और लास्ट में हायर एजुकेशन इनिशिएटिव या हायर एजुकेशन सिस्टम, तो हायर एजुकेशन में उच्च शिक्षा में क्या क्या चीज़ें कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कौन कौन सी आने वाले समय में पूछी जा सकती है, वो सारी चीज़ें हम इसमें कर लेंगे, राइट। तो ये हमारा प्लान रहेगा। आठ यूनिट है आपको, आठ यूनिट को हम ऐसे डिवाइड करेंगे कि उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक और ऐसे टॉपिक है जब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको जनरली उसका कंटेंट मिलता नहीं है, कुछ इन, मतलब कुछ नए इनिशिएटिव है, कुछ करंट अफेयर की चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें हम साथ में कर लेंगे। तो ये हमारा प्लान है। आप कितने तैयार हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी। जो मैं टारगेट दूंगा, मान लो एक यूनिट हमने आज पढ़ी है, कल हम जैसे कल फर्स्ट यूनिट लेके चलेंगे, पहली यूनिट लेके चलेंगे, तो उस पूरी यूनिट का हम निचोड़ निकालेंगे। वो निचोड़ में आपको टारगेट भी दूंगा, आपको भी वापस वो निचोड़ निकालना है, आपको भी जो किताब बताऊंगा मैं कल, उस किताब से वो चीज़ें सारी पढ़नी है ताकि वो अच्छे से आपकी ओर कवर हो जाए, राइट। और साथ में आपका सब्जेक्ट तो चल ही रहा है, तो ऐसे टारगेट और ऐसे इस चीज़ों को सारा हम निचोड़ निकाल कर हम पढ़ने वाले हैं। ये हमारी अंतिम रणनीति रहेगी अगले पंद्रह दिन की, और ये पंद्रह दिन का प्लान आप भी इसको फॉलो कर सकते हैं। मुझे लगता है कि हम कम समय में मैक्सिमम आउटपुट की प्रयास करेंगे। तो आप सभी का आभार। कल शाम को मिलते हैं आठ बजे, और इसको अगले दिन काफ़ी दिन हम खींचेंगे, साथ में मैराथन क्लासेस भी लेंगे। ठीक है दोस्तों, wish you all the very best. ध्यान रखिएगा, हमारा टारगेट क्या है, केवल नेट टारगेट नहीं है, हमारा टारगेट ये है, ये टारगेट है assistant professor. इसलिए नेट जून मैंने बार बार कहा कि बहुत अत्यधिक महत्वपूर्ण है, इसको बहुत सीरियस लेना है। अब भी सीरियस नहीं लिया तो भी आप अगले पंद्रह दिन में भी काफ़ी इंप्रूवमेंट ला सकते हो, ठीक है, काफ़ी इंप्रूवमेंट ला सकते हो, तो उसका हम प्रयास करेंगे। Thank you, wish you all the very best, good luck.
कि उन्होंने देखा, देख के उनको लगा कि मतलब इतना शानदार चीज़ें।